हेलो एवरीवन, यस बच्चों, कैसे हो सब लोग? कम ऑन, कैसे हो सब लोग? आज वीकेंड पे आप सभी का स्वागत है अपने चैनल के ऊपर। आज हम लोग मिल रहे होंगे DC Circuits के वन शॉट रिवीजन में। बहुत ही मज़ेदार सेशन होगा क्योंकि यार काफ़ी दिन हो गया ये चैप्टर ख़त्म करके एंड काफ़ी बच्चों की डिमांड थी कि जनाब आप इसका थोड़ा रिवीजन ले लोगे तो काफ़ी अच्छा हो जाएगा क्योंकि एग्ज़ाम्स पास आ रहा है, हम लोग की यूनिवर्सिटी की पहली एग्ज़ाम है एंड uh, कैसे अपीयर करना है इसको, कुछ स्ट्रैटेजी बताइए, कैसा प्लान आउट होना चाहिए, सब बताऊंगा। कम ऑन, सब बताऊंगा, टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिए। आज DC Circuits का हाफ पार्ट हम लोग कंप्लीट कर रहे होंगे। हाफ पार्ट में क्या-क्या करना है सब बताऊंगा, टेंशन मत लो। शुरुआत करेंगे ऑब्वियसली आपके लाइक के साथ, आपके शेयर के साथ एंड जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है उनके सब्सक्रिप्शन के साथ, राइट। जिन्होंने अभी तक Telegram ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, आज मैं Telegram ग्रुप के ऊपर है ना BEE का टेक्स्ट बुक डालने वाला हूँ, BEE के टेक्स्ट बुक का पीडीएफ डालने वाला हूँ। तो जिन्होंने Telegram ग्रुप ज्वाइन नहीं किया, फटाफट से सेशन खत्म होने के बाद Telegram ग्रुप ज़रूर ज्वाइन कीजिए ताकि आपको वो टेक्स्ट बुक का PDF absolutely free of cost में मिल जावे। मैथ्स वन का मैंने ऑलरेडी डाल दिया है, BEE का भी मिल जाएगा, फिजिक्स का मिलेगा, केमिस्ट्री का मिलेगा, सब मिलेगा। ओके जी, चलिए शुरुआत करेंगे ऑब्वियसली DC CIRCUIT के पहले इंट्रोडक्शन के साथ। इस पूरे चैप्टर में मैं क्या करने वाला हूं इसका इंट्रोडक्शन मैंने ऑलरेडी सेशंस अलग-अलग बना दिए हैं। I am directly starting with methods analysis जो हम लोग करने वाले हैं। ओके, तो आज हम लोग क्या-क्या पढ़ रहे होंगे, ठीक है, DC Circuits, ठीक है, पूरे वन शॉट रिवीजन में हम लोग क्या-क्या पढ़ रहे होंगे। तो सबसे पहले मैं पढ़ रहा हूँगा series circuit and parallel circuit, that is series and parallel combination. Okay, series and parallel circuit, ये पहला पार्ट है जो अपने को पढ़ना है। सेकंड है स्टार डेल्टा, बड़ा ही इंपॉर्टेंट सा पार्ट होने वाला है, star delta combination, star delta circuit. After that I want to study about a mesh analysis. ओए होए होए, बाबा के मंत्र आज वापस से रिवाइज करने की बारी आ चुकी है। After that I am going with nodal analysis, nodal analysis, nodal analysis and then I will proceed with source transformation, source transformation. Okay, ये सब कुछ हम लोग को करना होगा। इफ, इसके बाद हम लोग कर रहे होंगे थेवेनिन्स।
Thevenin's theorem. Okay, after that हम लोग कर रहे होंगे Norton's theorem, Norton's theorem, after that superposition theorem. देखो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट है, सुपरपोजिशन थियरम ये हम लोग को करना होगा। ओके ठीक है, इसके बाद, इसके बाद अच्छा सईराज कोई तो मैसेज भेज रहे हैं, सर आपको डाउट पूछा है तो कहाँ पे पूछ सकते हैं? जनाब आप WhatsApp पे हम लोग को मैसेज डाल सकते हो। WhatsApp ग्रुप का जो एडमिन नंबर है उस एडमिन नंबर के ऊपर आप आपके डाउट्स ज़रूर भेज सकते हो, आपके डाउट्स मेरे तक पहुंच जाएंगे। ओके, वैसे तो मेरी टीम ही सॉल्व कर देगी, लेकिन अगर उनसे नहीं होता है तो मेरे तक ज़रूर पहुंच जाएंगे। ओके जी, चलिए सुपरपोजिशन और उसके बाद मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र थियरम, ये सब कुछ हम लोग को करना होगा। इतने सारे मेथड्स पूरे पूरे चैप्टर के पूरे वन शॉट रिवीजन के दौरान हम लोग को पढ़ना होगा। ठीक है, तुषार जी कह रहे सर आज हो जाएगा क्या ये? आ, कोशिश करेंगे, कोशिश करेंगे, टेंशन मत लीजिए। साइराज पूछ रहे हैं नंबर नीचे गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ग्रुप नंबर टू है, उसे ज्वाइन करिए। WhatsApp का ग्रुप नंबर टू है, उसे ज्वाइन करिए, उस पर जो एडमिन नंबर है उस पर आप अपने डाउट्स भेज सकते हो। ओके चलिए चलिए बढ़ेंगे आगे, शुरुआत करेंगे सीरीज एंड पैरेलल सर्किट के साथ। I knew it, इसमें आप काफ़ी माहिर हो, लेकिन आज जो सम्स लेने वाला हूँ वो सारे पीवाईक्यूज रहेंगे। मुंबई यूनिवर्सिटी, PUNE UNIVERSITY, नागपुर, जलगांव, वो सबसे छानबीन के ये सारे क्वेश्चंस मैं आपके सामने लेके आने वाला हूँ आज। ओके तो चलिए सबसे पहले रहेगा सीरीज एंड पैरेलल कॉम्बिनेशन। चलिए series and parallel combination, parallel combination, okay ji, combination, okay, बड़ा मजा आएगा। Series and parallel combination, okay चलो चलो चलो, बड़ा मजा आएगा। Theory ask in this chapter जरूर सुशांत जी, मैं बिल्कुल आपको थियरी कौन सी पूछी जा सकती है मैं ज़रूर आपको बताऊंगा। सेशन के बीच रास्ते में कहीं तो आपको ज़रूर बता दूंगा, टेंशन मत लो। ओके चलिए एक दो मेथड्स पढ़ेंगे, फिर हम लोग थियरी के बारे में भी थोड़ा बहुत डिस्कशन कर लेंगे। मैं इसके बेसिक कॉन्सेप्ट कुछ नहीं बताने वाला हूँ, directly I am going with the sum, directly I am proceeding with the sum. पहला सवाल यहाँ पे करने जा रहा हूँ, calculate, calculate battery current, battery current, battery current and effective, effective, देखो अब बड़ा मजेदार, effective resistance of the network, resistance of network. देखो ऐसा सब्जेक्टिव टाइप में ज़रूर पूछा जा सकता है, ऑब्जेक्टिव में भी ऐसा सवाल ज़रूर आ सकता है, और अगर आया तो ऑब्वियसली ऑप्शंस के फॉर्म में आपको आंसर्स देना पड़ेगा वहाँ पे। अगर ऑप्शंस भी है तो यार वहाँ पे तो आप गेस नहीं कर सकते ना, जय माता दी ठोक दिया आंसर ए, ठोक दिया आंसर बी, ऐसा तो नहीं करना है जनाब, हम लोग को सॉल्व तो करना ही पड़ेगा। ओके चलिए एसी एंड डीसी के एमसीक्यू भेजो सर, बिल्कुल बिल्कुल जल्द से जल्द भेज दूंगा, एग्जाम नज़दीक है, I knew it, आज या कल तक आपको सारे एमसीक्यू मिल जाएंगे।
टेंशन मत मत लेना, पैनिक मत होना, बिल्कुल रिलैक्स रहना। हाँ जी, कोशिश अपनी लॉकडाउन की तरफ जा रही है ऐसा लग रहा है। कॉम्प्लेक्स नंबर के एमसीक्यू ग्रुप पे फिर से भेजी भेजने के लिए thank you so much sir, any time any time Prachi ji. यार आप लोग की डिमांड पूरी करने में मुझे बहुत खुशी होती है, आप सिर्फ डिमांड करते जाओ। बाबा जी सिर्फ आपके लिए बैठे हैं जनाब, मुझे सिर्फ क्या नहीं चाहिए, मुझे चाहिए ये मैं कभी नहीं बताता हूँ, क्या नहीं चाहिए, मुझे घटिया इंजीनियर्स नहीं चाहिए, कम ऑन, मुझे ताकतवर इंजीनियर्स चाहिए। ओके जी, चलिए चलिए चलिए, बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल इंजीनियर्स को बनाना है यार हम लोग को। ओके, इसी मिशन के साथ उतरे हैं यहाँ पे। ओके, शुभम जी कह रहे हैं रिस्पॉन्स दो। ओके शुभम जी, बिल्कुल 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 बिल्कुल। मानसी पवार जी कह रहे हैं sir can you please provide tutor for mechanics. Oh my god, this is really a big question in front of me and my team. Actually we were searching, to be frank मैं आपको बता देना चाहता हूँ, हम लोग सर्च कर रहे थे बट यार उतना डेडिकेटेडली कोई काम करने के लिए मुझे मिला नहीं। अगर आपके कोई कांटेक्ट में तो अपने चैनल के लिए ज़रूर उनको मेरे से कांटेक्ट करवाइए। हम लोग रिगार्डिंग जो भी प्रोसीजर है करके हम लोग आपके सामने उनको ज़रूर पेश करेंगे। यार डेडिकेटेड बंदा चाहिए ना, दिन रात सिर्फ आपके लिए काम किए करने वाला बंदा चाहिए, तभी जाके असली मज़ा आएगा, है ना। वो बंदा आ जाएगा कल नहीं आएगा, मुझे सिलेबस कंप्लीट करने वाला बंदा चाहिए जनाब। चलो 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 चलो, एक्सट्रीमली सॉरी कि मैं मैकेनिक्स प्रोवाइड नहीं कर पाया यार, ठीक है। चलो शुरुआत करेंगे इस सम के साथ, थोड़ा ध्यान देना, थोड़ा ध्यान देना कि यार सम में एग्जैक्टली क्या है। Okay, if you observe, if you observe this branch in the particular sum, this branch in the particular sum, that is what the jumper है ना, that is what the jumper. तो मैं काम कर देता हूँ इस पूरे पूरे सवाल को, है ना, I will just name it. Okay, A B C D E and F. मैंने क्या करवाया, मैंने इनको सिर्फ क्या करवाया, नेमिंग करवाया। वो आपके अकॉर्डिंग है, आपको किस अकॉर्डिंग, मैंने क्लॉकवाइज दिया, आप एंटी क्लॉकवाइज दे सकते हो, फ़र्क कुछ भी नहीं पड़ता यार। तो देखो ई और सी के बीच में जो ब्रांच है, I repeat, ई और सी के बीच में जो ब्रांच है ना, वो ई और सी को उठा के मैं सर्किट के बाहर लाता हूँ, है ना। सर्किट के अंदर जितनी भीड़ जमा हुई ना कम करते, कम ऑन, कोरोना ने वही सिखाया, भीड़ कम करो, भीड़ कम करो। तो वो ई और सी की जो ब्रांच है ना उसको कम करवाता हूँ मैं। चेक करेंगे यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा, ओए होए होए क्या मिलेगा, देखो तो सही, ठीक है। ये करवाया, यहाँ से अपना एज यूजुअल सर्किट जो है वही ड्रॉ करेंगे, इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है।
ठीक है जी, ओके। चलो यहाँ से एक मैंने सिंपल सा ब्रांच निकलवा के, ठीक है, शेप आप कुछ भी रखो यार, शेप से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है जनाब। ओके, शेप से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। This is what E, this is what C. Okay, ये ब्रांच तो जैसे है वैसे कनेक्टेड रहेगी यहाँ पे, इसमें कोई फ़र्क नहीं रहेगा, ठीक है। यहाँ पे 8 ओम रहेगा। This is what 24 volt, okay no problem. This is what 24 volt, this is what A, this is what F, okay, B यहाँ पे रहेगी डी। ओके, ये 6 ओम की रजिस्टर, ये 12 ओम है, ये 4 ओम है, ठीक है जी। एनी डाउट एनी कंफ्यूजन? मैंने क्या किया, ई और सी के बीच में जो ब्रांच थी उसको निकाल के बाहर रख दिया, ठीक है। तो भीड़ क्या हो गई, कम हो गई। भीड़ क्या हो गई, कम हो गई। अब इस कम भीड़ को मद्देनज़र रखते हुए मुझे एक चीज़ को थोड़ा ऑब्जर्व करना पड़ेगा, मुझे करंट को भेजना पड़ेगा, है ना। एक ही डायग्राम में सब कंसेप्ट एक्सप्लेन करता हूँ, ध्यान दो। मेरा करंट यहाँ से गया, ठीक है, this is what my I which is flowing through the circuit, which is flowing through the circuit. Okay, ये आई जैसे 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 फ्लो होगा, फ्लो होगा तो ये आई इस पॉइंट पे जाएगा और स्प्लिट हो जाएगा, है ना। बी पॉइंट पे जाएगा और स्प्लिट हो जाएगा। ओए मेरे पास 3 रास्ते हैं, मैं कहाँ फ्लो हूँ, इधर जाऊँ उधर जाऊँ इधर जाऊँ उधर जाऊँ, तो वो जाएगा बी के पास, ठीक है। आधा चला गया बी के पास, बचा हुआ चला गया बी ई के पास, बचा हुआ बी डी के पास चला गया, ठीक है। तो चलो मैं बी सी में इंटरेस्टेड हूँ, मैं उसमें चला गया। सी पॉइंट पे आके वापस वो क्या हो गया, कंफ्यूज हो गया। क्या हो गया, कंफ्यूज हो गया, कंफ्यूज हो गया। ओके, उसका फ्यूज उड़ गया। वो बोल रहा है यहाँ पे तो वापस से दो ब्रांच है, वापस मैं क्या हो जाता हूँ, स्प्लिट हो जाता हूँ। क्या हो जाता हूँ, स्प्लिट हो जाता हूँ। तो जाहिर सी बात है यहाँ पे ये 8 ओम और 6 ओम के बीच में जो करंट है वो क्या हो रहा है, स्प्लिट हो रहा है। तो ऑब्वियस थिंग है, they are in parallel combination, they are in parallel. जहां पे करंट स्प्लिट होता है ना वो पैरेलल में होता है, ठीक है। ये 4 और 12 में भी सेम सिनारियो हो रहा है, तो 8 और 6 और 4 और 12 दे आर इन पैरेलल। तो मेरी डायग्राम कैसे दिखेगी, चलो नोटबुक और पेन लेके बैठना है, ऐसे ही बाबा जी के प्रवचन में आके नहीं बैठना है। यहाँ पे मैं कोई कहानी नहीं सुना रहा हूँ। ओके, बहुत बच्चे देखे यार ऐसे ही आके कान में हेडफोन डाल के सुनते रहते हैं, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। घटिया इंजीनियर्स की ये पहली निशानी है। Are you getting my point? तो चलिए चलिए बिल्कुल ताकत के साथ भरपूर आप अपना पूरा कंसंट्रेशन नोटबुक और पेन लेके ही बैठना है किसी भी हाल में। ओके जी, चलो ये मैंने दो ब्रांचेस यहाँ पे करवा दिए, ठीक है जी, करवा दिए। और यहाँ से ऐसा वो वाला जो ब्रांच है ना अपना ई और सी वाला, वो लगवा दिया, ठीक है, वो लगवा दिया यहाँ पे, ठीक है। उसका शेप मैंने वैसे ही रखा, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। Okay, this is what C, this is what our E.
ठीक है, ये 12 ओम है, ये 6 ओम है, यहाँ पे 4 ओम है, ठीक है, दिस इज व्हाट 8 ओम, ठीक है, बी है, यहाँ पे ए है, यहाँ पे एफ है। देखो गायब क्या हो गया, गायब क्या हो गया, कम ऑन, ए है, बी है, सी है, डी गायब हो गया। डी पॉइंट क्या हो चुका है, गायब हो चुका है। एफ पॉइंट जो है, अच्छा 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 अच्छा, देखो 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 देखो, मज़ेदार मज़ेदार, ठीक है जी, चेक करो चेक करो चेक करो चेक करो, are you getting my point? ठीक है, बिल्कुल सही पकड़े हो जनाब। ये डी पॉइंट भी शिफ्ट हो जाएगा, this is not my F point, this is what my D point है ना, डी पॉइंट शिफ्ट हो जाएगा, बी और एफ पॉइंट एक जगह पे आ जाएगा, बी और एफ पॉइंट एक जगह पे, ऐसा उठा के सीधा वहां पे रख दिया। ओके, चेक करियो चेक करियो, 8 पैरेलल 6, 8 पैरेलल 6, चलो बच्चों कितना होता है, मैंने पहले ही कहा है, ऊपर मल्टीप्लिकेशन नीचे एडिशन, तो 8 इंटू 6 अपॉन 8 प्लस 6, बताइए बताइए जनाब, 8 इंटू 6 इज 48, 8 प्लस 6 इज 14, ओए होए होए बड़ा मज़ा आएगा। 48 अपॉन 14, चेक करो चेक करो कितना आ रहा है। Yes, 3.43 ohm, I think this is what your answer is. 4 parallel with 12 यहाँ पे होना चाहिए, तो यहाँ पे होगा 4 into 12, okay, yes, 4 plus 12, yes yes yes. अच्छा, वीडियो डाउनलोड नहीं हो रहा है जनाब, डाउनलोड मैंने बंद करके रखा है, आपको ऑनलाइन आके ही इसको देखना पड़ेगा। ओके जी, बिकॉज सिनारियो कैसा होता है, डाउनलोड हो गया ना, बहुत बच्चे लोग का कंप्लेंट होता है, एक एक वीडियो ऑलमोस्ट 900 1 जीबी तक होता है, 900 एम बी 1 जीबी तक होता है, क्योंकि बड़े बड़े वीडियोस होते हैं ना यार। ओके, तो इसके कारण हम लोग उसको डाउनलोड ऑफ करके रखा है कुछ कुछ वीडियोस का, ठीक है, एंड इसके कारण आपको यहाँ पे आके ही देखना ज़्यादा बेहतर रहेगा। ओके जी, यस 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 यस, तो 4 पैरेलल विद 12 यहाँ पे होना है, 8 पैरेलल विद 6 यहाँ पे होना है। चलिए चेक करेंगे, चेक करेंगे बच्चों यहाँ पे क्या आने वाला है अपना आंसर। अभी डायग्राम अपनी थोड़ी चेंज हो जाएगी, क्या बोलते हो, डायग्राम चेंज होगी या नहीं होगी? ऑब्वियसली होगी जनाब, ऑब्वियसली होगी। चेक करियो, ये एक रजिस्टर बचेगा, ठीक है, जो सॉल्व किया हुआ है अपन ने, ठीक है, ये एक पॉइंट बचेगा और यहाँ पे एक रजिस्टर बचेगा। ओके, और ये तो ऐसे ही बिना शक बिना झिझक यहाँ पे ये ऐसा हो जाएगा। ओके, बिल्कुल सॉर्टेड। तो ये 3 ओम का होना है, ये 3.43 ओम का होना है, ठीक है, ये ए पॉइंट है, ये 24 वोल्ट है, ये डी पॉइंट है, ये ई पॉइंट है, जैसे वैसे ये बी और एफ है, ये सी है। ओके, ये बिल्कुल सॉर्टेड ज़िंदगी है, ठीक है। अब देखिए बड़े ध्यान से, अब देखिए बड़े ध्यान से मैं क्या कह रहा हूँ, मैं क्या कह रहा हूँ, कम ऑन बच्चों, मैं क्या कह रहा हूँ, प्लीज़ कॉन्सेंट्रेट। हाँ, अब क्या होगा सिनारियो, अब सिनारियो क्या होने वाला है, जो करंट यहाँ पे फ्लो होने वाला है बच्चों, जो करंट यहाँ पे फ्लो होने वाला है, इस पॉइंट पे आके यहाँ से जो करंट फ्लो होगा, मतलब 3.43 ओम रेजिस्टर से जो करंट फ्लो होगा वही करंट मेरे 3 ओम से भी फ्लो होने वाला है। चेक करो, वही करंट ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा और वही करंट क्या है, 3 ओम से फ्लो होने वाला है। तो जाहिर सी बात है मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, देखो स्प्लिट हो रहा है ना, स्प्लिट हो रहा है, वही करंट फ्लो नहीं होगा, ये आई स्प्लिट होगा। तो यहाँ पे सिंपल कैलकुलेशन यहाँ पे होने वाला है। कम ऑन बच्चों, क्या कैलकुलेशन है, 3.43 is being parallel with simply 3, is being parallel with simply 3। Okay, तो अगर ये 3 के साथ पैरेलल है तो चेक करियो 3.43 into 3 upon 3.43 plus 3। Okay, check करो, चेक करो ये आंसर कितना आ रहा है। ये आंसर आई थिंक आ रहा है वन पॉइंट वन पॉइंट सिक्स आ रहा है, 1.6 ओम। ओके जी, तो मेरा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस यहाँ पे कितना हो गया, 1.6 ओम हो चुका है। कितना हो चुका है, 1.6 ओम हो चुका है। तो चेक करते हैं, ये डायग्राम को थोड़ा चेक करते हैं। यहाँ पे मैंने एक रजिस्टर लगवा दिया, ये मेरी बैटरी है, ओए होए होए, है ना। चलो, तो ये 1.6 ओम यहाँ पे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो चुका है। ये 24 वोल्ट है, नो प्रॉब्लम यार, इसमें से करंट आई फ्लो होता है तो अकॉर्डिंग टू बाप का लॉ, ओए होए होए, according to Ohm's law, okay, बिल्कुल मुस्कुराहट, बाप का नाम निकाला, ओम्स लॉ का नाम निकाला, बिल्कुल मुस्कुराहट। V is equal to I R होता है तो I is equal to V by R होगा, तो V है 24, 1.6, I की वैल्यू कितनी आ रही है, 15 एम्पियर आ रही है। तो this is what my equivalent resistance and this is what my current flowing through the circuit, current flowing through the circuit. Check करो, ये सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन का मुंबई यूनिवर्सिटी में पूछा गया 5 मार्क का ये सवाल, मैंने बिल्कुल प्रॉपरली आपको सब कुछ बता दिया है। कुछ भी डाउट है तो please tell me, please tell me in the comment section. And every question के बाद, बड़ा लेक्चर है ना, तो एवरी क्वेश्चन के बाद उसके सोल्यूशन समझने के बाद मुझे चाहिए यो यो। कम ऑन, सबके साइड से यो यो तो बनता है यार, यो यो के बिना लेक्चर इनकम्प्लीट होगा अपना। चलिए फटाफट से यो यो बता दीजिए अगर आपको ये क्वेश्चन बड़े ध्यान से समझ में आ चुका है तो। चलिए मचाएंगे मचाएंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट मेरा कॉन्सेप्ट क्या रहने वाला है, मेरा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट रहने वाला है बच्चों, मेरा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट एक और रहने वाला है, बड़े ध्यान से सुनेंगे। चलिए चलिए अब आएगा मजा, है ना। मेश एनालिसिस, केवीएल एंड केसीएल की बारी आ चुकी है। ओके चलो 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 मचाएंगे। यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे केवीएल केसीएल हो सकता है या उसी को कहते हैं मेश एनालिसिस।
Mesh analysis and after that will do a star delta. हाँ, जिनको स्टार डेल्टा अभी भी डाउट है बिल्कुल लेक्चर में बने रहिए, बिकॉज जो अभी सिखाने वाला हो, जो अभी न्यूमेरिकल लेने वाला हो ना, एक ही न्यूमेरिकल में स्टार भी है और उसी न्यूमेरिकल में डेल्टा भी है। ओए होए होए, बिल्कुल मसालेदार, आ हा हा, बिल्कुल मसालेदार क्वेश्चन लेने वाला हूँ। चलिए पहला सवाल यहाँ पे लेने जा रहे हैं KVL and KCL and mesh analysis का on your screen now. For network shown, for network shown, चलो फॉर नेटवर्क शोन, बड़ा मजा आएगा। नेटवर्क शोन डिटरमाइन, डिटरमाइन, ओके जी, determine I one, I two, I three. ओए होए होए, I one, I two, I three, बड़ा ही मज़ेदार सिनारियो यहाँ पे होने वाला है बच्चों। सो प्लीज़ कॉन्सेंट्रेट, मैं यहाँ पे क्या बोलने वाला हूँ। क्वेश्चन थोड़ा खतरनाक है, ठीक है, नेटवर्क भी खतरनाक है, डरा नहीं रहा हूँ, अलर्ट कर रहा हूँ। So please be with me. Okay, यहाँ पे मैंने एक पॉइंट रख दिया, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा दूर एक पॉइंट रख दिया, यहाँ पे एक दूर पॉइंट रख दिया, ठीक है, और नीचे एक पॉइंट यहाँ पे रख दिया है, ठीक है जी। मेरे पीछे छुप गया तो टेंशन मत लीजिए, I will, I will be a side and मैं आपको बिल्कुल जो पीछे छुप गया है वो दिखा दूंगा, टेंशन मत लो, ठीक है। यहाँ पे ऐसे करवा दिया, यहाँ पे एक बैटरी लगवा दी है मैंने। बैटरी के, आ, जो साइड्स है, मतलब जो पोलैरिटीज़ है वो बिल्कुल करेक्टली आपको लिखना है, उसमें गड़बड़ बिल्कुल नहीं करनी है जनाब। मैं यहाँ पे क्वेश्चन को बिल्कुल बारीकी से लिख रहा हूँ ताकि यार मेरे से गलती ना हो जावे। क्वेश्चन बिल्कुल डायग्राम को लिखते समय, डायग्राम मैं खुद क्यों ड्रॉ करता हूँ, मैं यहाँ पे इसका फ़ोटो वोटो भी पीडीएफ भी डाल सकता हूँ, लेकिन सिनारियो कैसा है, जब तक मैं ड्रॉ ना करूँ ना तब तक आप नहीं करोगे, आप कंटाला ही करोगे उस डायग्राम को ड्रॉ करने के लिए। तो मैं टाइम लूँगा तो आप भी उतने टाइम में ज़रूर डायग्राम ड्रॉ करो, इसके लिए उतनी मेहनत कर रहा हूँ जनाब। अदरवाइज़ है ना सीधा फ़ोटो चिपका देते मैं बाकी लोग की तरह। हाँ जी, लेकिन बाबा जी अलग है, बाबा जी पूरे अलग है, है ना, बाबा जी मेहनत पे ज़्यादा बिलीव रखते हैं। ओके चलिए थर्टी, ये टेन, ठीक है जी। यहाँ पे जो करंट फ्लो हो रहा है, ओए होए होए, यहाँ पे जो करंट फ्लो हो रहा है उसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड है हम लोग, दैट इज़, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, करंट को मारो गोली, ठीक है। यहाँ पे फिफ्टी ओम है, ठीक है, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव वोल्ट है। This is what about twenty ohm, this is what about thirty volt, this is what about, check करते हैं, चेक करते हैं, seventy one point four फोर थ्री ये थोड़ा अजीब है, आई डोंट नो उन्होंने ऐसा अजीब क्वेश्चन क्यों डाला था, बट क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था। ओके, बैटरी कितनी दी हुई है जनाब? बैटरी अपने को यहाँ पे दी हुई है 174 वोल्ट। देखो अजीब अजीब यहाँ पे वैल्यूज़ उन्होंने दिया था। यहाँ पे है 40 ओम, ठीक है, यहाँ पे दिया था 30 ओम, ठीक है, and this is about 45 volt. Okay, तो ओवरऑल ये पूरी डायग्राम है। मैं थोड़ा बाजू में हट जाता हूँ, अगर आपको ये डायग्राम में कोई दिक्कत है तो पूरा डायग्राम को अच्छे से पहले निकाल लो अपने नोटबुक में और फिर मेश एनालिसिस लगाना शुरू कर दो, शुरू कर दो मेश एनालिसिस लगाना, तब जाके असली मज़ा आने वाला है जनाब। चलो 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 फटाफट से, फटाफट से लिख दिया। ओके जी, चलो मैं बढ़ रहा हूँ आगे। बिल्कुल बिल्कुल, चलिए यहाँ पे बड़ा मज़ेदार चीज़ होगा, प्लीज़ कॉन्सेंट्रेट, प्लीज़ कॉन्सेंट्रेट। मैं यहाँ पे थोड़ा अलग कलर लेते हैं। हाँ जी, ये है I one, ठीक है, ये करंट वन, यहाँ से करंट फ्लो हो रहा है आई टू और यहाँ से करंट फ्लो हो रहा है I three. जिनको ये नहीं समझता, जिनको यहाँ पे बिल्कुल डाउट है करंट कैसे लेने का, साइंस कैसे लेने का, यार आज ही जाके DC circuit चैप्टर कंप्लीट करिए, वरना बर्बाद हो जाओगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो चलिए, ओके ओके, चलो चलो चलो, यहाँ पे क्या होने वाला है, चलो यहाँ पे I one है ना, तो फटाफट से कम ऑन, बाबा का मंत्र, same component different terminal, different component same terminal. चलो ये कंपोनेंट कौन सा है, ये 25 वोल्ट है ना, तो ये बैटरी है, बैटरी इसके साथ, मतलब डिफरेंट कंपोनेंट का क्या होगा, सेम टर्मिनल होगा जी, सेम टर्मिनल होगा। तो चलिए, तो यहाँ पे माइनस, तो ये माइनस है, ये प्लस, ये माइनस है, ये प्लस, ओए होए होए, ये माइनस है, ये प्लस। अगर बीच में कोई बैटरी आ जाती है सीधा हटा दो उसको, सीधा हटा दो। ओके, ये माइनस है, ये प्लस, हाँ जी, ये माइनस है, ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, उल्टा करवा दो, ये प्लस, ये माइनस, ये माइनस, ये प्लस, ओए होए होए, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ओए मैच हो गया जी, मैच हो गया, कृपा हो गई। चलिए बच्चों, मैंने साइंस बिल्कुल बारीकी से यहाँ पे दे दिए हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। जिनको प्रॉपरली नहीं दिख रहा है मैं उनको सजेस्ट करूँगा स्क्रीन को हॉरिजॉन्टल कीजिए, फुल स्क्रीन व्यू में सम्स को देखते रहिए, साइंस प्रॉपरली दिख जाएगा, राइट जी। चलो शुरुआत कर देंगे इस सम को, इसके एग्जैक्टली इक्वेशन को। मैं इक्वेशन सॉल्व नहीं करने वाला हूँ, आप मुझे सारे इक्वेशन सॉल्व करके आंसर बताने वाले हो, इक्वेशन मैं बता दूंगा आपको, ठीक है। चलिए अप्लाइंग।
Apply KVL to loop one. हाँ जी, लूप वन को केवीएल अप्लाई कर दो। ओके, केवीएल शुरुआत कहीं से भी कर लो, फ़र्क कोई नहीं पड़ता है, सारे एडिशन में ही है। तो मैं बैटरी से करवा देता हूँ, चेक करो I one current ऐसा फ्लो हो रहा है तो पॉजिटिव से नेगेटिव जा रहा है, मतलब higher potential to lower potential जा रहा है, तो नीचे जाएगा, मतलब नेगेटिव में आएगा तो वहाँ पे हो जाएगा minus of twenty five. Okay, twenty की बात करें, इस ट्वेंटी की बात करूँ तो यार ट्वेंटी में से दो करंट फ्लो हो रहा है, I one and I two. तो मैं यहाँ पे सीधी बात नो बकवास यहाँ पे कर देंगे हम लोग पॉजिटिव, क्योंकि प्लस से बाहर जा रहा है ना यार, प्लस से बाहर जा रहा है। देखो ये प्लस से करंट बाहर जा रहा है बच्चों, राइट जी, तो ठीक है, तो plus twenty I one minus I two मैंने यहाँ पे करवा दिया। ओके, दोनों करंट एट ए टाइम मैंने लिखवा दिए हैं। Okay, next one plus thirty I one minus I three करवा दिया। फोर्टी फाइव की बात करें तो नेगेटिव टू पॉजिटिव जा रहा है, देखो नेगेटिव टू पॉजिटिव जा रहा है, तो नेगेटिव टू पॉजिटिव जाएगा मतलब क्या हो गया जनाब, नेगेटिव टू पॉजिटिव जाएगा इसका मतलब लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल जाएगा, तो that will gives you positive forty five. Okay, plus fifty I one which is equal to zero, which is equal to zero. इसको थोड़ा बारीकी से सॉल्व करेंगे, minus twenty five plus twenty I one minus twenty I two, हाँ जी I two, I two, okay, plus thirty I one minus of thirty I three plus forty five plus fifty I one which is equal to zero, which is equal to zero. मैंने बिल्कुल पूरा इक्वेशन सिर्फ आपके लिए लिख दिया है यार, सिर्फ आपके लिए, राइट जी। यहाँ पे क्या होगा, चलो चलो चलो, I one वाले कितने बंदे, twenty plus thirty plus fifty, ओए ये तो हंड्रेड हो गया, सौ I one है ना, सौ, एक सौ I one, okay जी। चलो आई टू वाले कितने बंदे, अकेला बंदा है तो माइनस ट्वेंटी I to यहाँ पे होने वाला है। I three वाले कितने बंदे, एक ही बंदा है तो minus of thirty I three. Constant वाले बंदे ढूंढो, minus twenty five plus forty five, it will gives you, it will gives you plus twenty, उस साइड पे गया तो minus twenty. This is what my equation number one, this is what my equation number one बच्चों। Any doubt, any confusion please tell me, हाँ प्लीज टेल मी, कुछ भी डाउट रहेगा तो। ओके चलो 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 चलो, apply KVL, apply KVL to loop number, loop number two, apply KVL to loop two. चलो मैं सिर्फ केवीएल लूप नंबर टू के लिए बताने वाला हुआ, लूप थ्री में नहीं बताऊंगा। इवन if कैल्सी में कैसे डालना ये भी मैंने सेशंस में बता दिया है, जिन्होंने नहीं देखा है ज़रूर जाके देखना और इस पूरे सम को सॉल्व करके मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर देना, क्योंकि ये आंसर्स का गिव अवे हम लोग रखने वाले हैं। ये वन शॉट रिवीजन में जो लोग हम लोग क्वेश्चंस दे रहे हैं ना, इनका गिव अवे रखने वाले, विनर सिलेक्ट किए जाएंगे, आपको गिव अवे किया जाएगा।
प्राइस दिया जाएगा, कुछ पर्टिकुलर प्राइस रहेगा, ओके, वो प्राइस दिया जाएगा एंड अकॉर्डिंगली आपके नाम यहाँ पे अपने चैनल पे अनाउंस किए जाएंगे। ओके जी, चलो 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 next one I two loop के लिए लगा देते हैं। चलो ट्वेंटी से ही शुरुआत करेंगे, तो ट्वेंटी देखो ये ट्वेंटी है ना, तो प्लस से बाहर जा रहा है, तो twenty I two minus I one होगा, I two minus I one होगा। थर्टी पॉजिटिव टू नेगेटिव फ्लो हो रहा है, मतलब डाउन हो रहा है, फॉल इन पोटेंशियल हो रहा है, तो माइनस ऑफ थर्टी हो जाएगा। ओके, माइनस ऑफ थर्टी हो जाएगा, प्लस 71.43 ब्रैकेट के अंदर यहाँ पे होने वाला है बिल्कुल आई टू, क्योंकि एक ही करंट फ्लो हो रहा है, प्लस forty, forty I two minus I three होगा क्योंकि दो करंट फ्लो हो रहा है, and that's it, that's it, क्योंकि उतने ही यहाँ पे कंपोनेंट्स बचे हुए हैं, बचे हुए, ठीक है जी। तो चेक करियो, चेक करियो कितना आ रहा है, twenty I two minus twenty I one, okay ji, minus of thirty plus seventy one point four three I two, okay, plus forty I two minus of forty I three which is equal to, ओए ज़ीरो हो गया जी, ज़ीरो हो गया। चलिए कृपा रखिए, इसको सिंप्लीफाई कीजिए, I one I two I three is equal to constant, इस फॉर्म में इक्वेशन नंबर टू बनाइए, सिमिलरली इक्वेशन नंबर थ्री बनाइए, लूप थ्री को केवीएल अप्लाई करके कैलसी में सीधा उठा के डाल देने का, आंसर आपको मिल जाएगा। और आंसर कहाँ लिखने का, बिल्कुल कमेंट बॉक्स में लिखने का। ओके जी, कमेंट बॉक्स में लिखने का, नीचे गिव अवे में पार्टिसिपेट ज़रूर करना। प्राइस बहुत ही ज़्यादा अच्छे अच्छे एक्साइटिंग प्राइजेस है, ऑब्वियसली ENGINEERING को यूज़ होगा, ऐसे ही प्राइस देंगे, ठीक है जी। चलिए चलिए, this is what about mesh analysis and KVL and KCL. तो होपफुली आपको इसका थोड़ा बहुत ज्ञान ज़रूर मिला रहेगा, ऐसी आशा करता हूँ। यस बच्चों, ठीक है, नो प्रॉब्लम। चलिए अब मैं जा रहा हूँ, अब मैं जा रहा हूँ मेरा next topic, very important part, that is star star delta delta combination, combination. Okay, revision है यार, रिवीजन है। I knew it, थोड़ा स्लो जा रहा हूँ, एनर्जी थोड़ी लो लग रही है, एनर्जी लो नहीं है, एनर्जी उतनी ही हाई है, लेकिन स्लो जा रहा हूँ because, because slow but steady है ना, स्लो बट स्टेडी सबको समझना चाहिए, ठीक है जी। खतरनाक सवाल, इंपॉर्टेंट सवाल लेने जा रहा हूँ, प्लीज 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 बिल्कुल सब लोग को बुला लीजिए, मिस नहीं होना चाहिए किससे। Okay, find the equivalent resistance between, find the equivalent, Equivalent resistance, resistance between, okay जी, बिटवीन, देखो पेपर का सवाल है ये, वापस सिक्स मार्क्स के लिए क्वेश्चन पूछा गया था। Between the terminals, between the terminals, terminals A and B, ओ हो हो, मतलब ए एंड बी दिया गया है, in the network, in the network, okay no problem. चलिए नेटवर्क को ड्रॉ करेंगे, बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो यार बिल्कुल इसको नज़रअंदाज नहीं करना है, बीच में से छोड़ के नहीं जाना यार, मेरा उसमें कुछ भी लॉस नहीं है टू बी फ्रैंक। आप बीच में से छोड़ के जाओगे तो मेरा लॉस कुछ भी नहीं है, मेरा लॉस इतना ही है कि मेरा देश पीछे रह जाएगा यार। आपने कॉन्सेप्ट छोड़ दिया मतलब मेरे लिए मेरा देश पीछे रह गया, मेरा हिंदुस्तान पीछे रह गया। तो यार इस देश को आगे बढ़ाने के लिए ऑब्वियस थिंग है, आपको कॉन्सेप्ट सीखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है बच्चों। ओके चलो चलो चलो, आज शाम को है ना, आज शाम को एक मैं यहाँ पे कैंडिड बातें सेशन लेने वाला हूँ सिर्फ आपके लिए, बिल्कुल motivational रहेगा है ना, बिल्कुल ताकतवर सेशन रहेगा। सेशन का नाम है उखाड़ लो। ओए होए होए, क्या हेडिंग से ही खतरनाक लग रहा है। हाँ जी, सेशन का नाम है उखाड़ लो, उखाड़ लो। ओके जी, चलो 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 चलो, इस पर्टिकुलर सेशन में बिल्कुल मज़ा आने वाला है। ओके जी, चलिए यहाँ पे कुछ लोगों ने आंसर भी बोल दिया था यार, प्लीज़ डाउनलोड ऑन करो ना। ओके जी सर, वीडियो डाउनलोड के लिए पे भी नहीं, पे भी करूँगा। अच्छा जी, my god. Okay second step वापस बताओ, कितने बजे सर बैच स्टे स्टार्ट होते हैं? Okay no problem. Sem two के सब्जेक्ट्स भी पढ़ाने वाले होगा जनाब? हाँ जी, सेम टू के भी ज़रूर, अ, सब्जेक्ट्स पढ़ाने वाला हूँ। ओके तो यार टेंशन मत लो। अच्छा ओम जी कह रहे सर प्लीज़ सारे प्राइवेट वीडियो पब्लिक कीजिए, एग्ज़ाम बहुत, एग्ज़ाम बहुत यूज़फुल है। अच्छा एग्ज़ाम के लिए बहुत यूज़फुल है। अच्छा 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 यार मैंने दस बजे तक प्रॉमिस किया था, लेकिन मैंने अभी तक उसको प्राइवेट नहीं रखा है, तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, वो प्राइवेट नहीं होगा आज के दिन तो एटलीस्ट, आज के दिन तो एटलीस्ट। तो जिन्होंने अभी तक सक्सेसिव नहीं देखा है, थ्री फेज नहीं देखा है, आज ही जाके सारे वीडियोस देखिए, क्योंकि आज रात को बारह बजे के बाद वो सच में प्राइवेट हो जाएंगे, क्योंकि फिर जिन्होंने मेंबरशिप लिया है उनका कुछ फ़ायदा नहीं होता। हाँ फ़ायदा ज़रूर होता है, आप मुझे वन टू वन डाउट पूछ सकते हो मेंबरशिप का, ये सच में बहुत बड़ा फ़ायदा है। काफ़ी बच्चे इसका लाभ भी उठा रहे हैं। आप डायरेक्टली मेरे से WhatsApp पे कॉल पे बात कर सकते हो अगर आप मेंबरशिप यहाँ पे ज्वाइन करते हो तो। And it is only of 159 rupees यार, मैंने 400, 500, 1000 रुपया भी नहीं रखा ENGINEERING के लिए। 159 मतलब यार ऐसे ही हम लोग उड़ा देते हैं, है ना। किसी फ्रेंड का बर्थडे, ओए चल उसको गिफ्ट लेते हैं, दे दिया 150 रुपया, 100 रुपया, 200 रुपया, जो भी है यार। इधर तो डाउट एग्जाम ओरिएंटेड, हाँ जी बिल्कुल। चलिए सर, सेम टू के आप कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ाएंगे? सेम टू के यार अभी तक हम लोग का प्लान आउट चल रहा है, जैसे ही अनाउंस हो जाएगा मैं आपको बिल्कुल बता दूंगा, टेंशन मत लीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा सब्जेक्ट अपने चैनल के ऊपर absolutely free of cost available करने की पूरी मेरी कोशिश है, पूरी कोशिश है। लेकिन यार कोई प्रोफेसर मैंने रख दिया यहाँ पे तो सीन ऐसा होता है कि उनको तो पे करना पड़ता है ना यार, उनको तो पे करना पड़ता है, उनको तो ऐसे नहीं बैठा सकता मैं। ये तो मेरी चाहत है कि मेरे देश को आगे बढ़ा सकूँ, ऐसे हर बंदे की चाहत होगी ऐसा ज़रूरी नहीं है ना यार। मैं तो चाहता हूँ हर बंदा ऐसे ही सोचे, लेकिन यार it depends, personality अलग अलग होती है जनाब। ओके चलिए चलिए बिल्कुल ध्यान से इस पूरे इस पूरे यहाँ पे क्या बोल सकते हैं ना, पूरे आ, सम को देखिए, सम को देखिए। मैं यहाँ पे इसके दो सम्स लूँगा स्टार डेल्टा के, क्योंकि काफ़ी बच्चों ने मुझे डाउट पूछा था स्टार डेल्टा में, तो मैं फटाफट से इसको सॉल्व करता हूँ। इनफैक्ट ये क्वेश्चन मैंने सिमिलर क्वेश्चन सेशन में भी सॉल्व करवाया है, तो आप जाके ज़रूर उसको देखना, ज़रूर देखना बच्चों। ओके जी, चलिए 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 चलिए, यहाँ पे क्या होगा, क्या होगा देखिए, ये ये क्या है ना, ये बाहर वाला जो है ना, बाहर वाला, ये बाहर वाला जो दिख रहा है आपको, ये वाला जो है, ये पूरा का पूरा क्या है, डेल्टा है। क्या है ये, डेल्टा। ओके डेल्टा है। अच्छा क्लासेस वगैरह कुछ नहीं लगा है, बिल्कुल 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 यार, उसी के लिए, उसी के लिए सब कुछ चल रहा है मेरा कि यार जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए ये सब काम कर रहा हूँ मैं। ठीक है जी, चलिए। अंकित जी कह रहे थे good afternoon sir, good afternoon Ankit ji, welcome. चलिए, तो बाहर वाला जो है वो क्या है, डेल्टा है, डेल्टा है, तो उसको किस में कन्वर्ट करेंगे, स्टार में कन्वर्ट करेंगे। डेल्टा को किस में कन्वर्ट करेंगे, स्टार में कन्वर्ट करेंगे। चलिए फटाफट से इसको स्टार में कन्वर्ट कर देते, अंदर वाला स्टार को वैसे ही रखते, ठीक है। अंदर वाला जो स्टार है ना उसको मैं वैसे ही रखूंगा। चेक करियो यहाँ पे क्या होने वाला है। ओके, ऐसा वाला जो स्टार है अपना उसको वैसे ही रख दिया। ग्रेट ग्रेट, बिल्कुल छोटा सा क्यूट सा निकाला ना मैंने। ओके, बाहर वाला जो है उस स्टार को मुझे कैलकुलेट करना पड़ेगा, कर दिया मैंने यहाँ पे उसको जोड़ दिया है ना, इसी स्टार के साथ जुड़ जाएगा ना यार, वो स्टार अलग अलग थोड़ी होते हैं, है ना, बॉलीवुड स्टार अलग अलग होते हैं, लेकिन यार अपने ENGINEERING में ये ऐसी बिल्कुल क्या बोलते हैं ना, ऐसी बिल्कुल ये नहीं होती है ना, डिफ्रेंसिएशन नहीं होती। हम लोग कभी भेदभाव नहीं करते, हम लोग इंजीनियर सब एक ही जैसे होते हैं जनाब। चलिए चलिए अब आएगा मज़ा, देखो तो सही, देखो। अच्छा एक काम करते हैं, मैं एक एक कन्वर्ट करता हूँ। हाँ जी, एक एक कन्वर्ट करता हूँ, सब साथ में कर दूंगा, आप कंफ्यूज हो जाओगे। मैं एक एक कन्वर्ट करता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे एक एक कन्वर्ट करने में भी। तो मैंने ऐसे बिल्कुल यहाँ पे ऐसे जोड़ दिया, ठीक है जी, जोड़ दिया, ओके, जोड़ दिया। एंड यहाँ पे भी बिल्कुल यहाँ पे ऐसे जोड़ दिया है, ठीक है। क्यों जोड़ा आप बताओगे मुझे, क्यों जोड़ा? क्योंकि यार एक स्टार बन गया ना, स्टार ऊपर बनाओ नीचे बनाओ, स्टार स्टार होता है ना यार, ठीक है जी। तो मैंने उसको सिर्फ क्या कर दिया, जोड़ दिया है, ठीक है। अब ध्यान से सुनिए मैं क्या करूँगा, ध्यान से सुनिए मैं क्या करूँगा, ठीक है। या फिर you can, you can also say that I have converted this delta into the star, this delta into the star. मैंने अभी जो डायग्राम दो तरीके से सॉल्व कर सकते हो, मैंने जो पहले बताया वो भी अप्लाई हो सकता है, सेम आंसर आएगा। अभी जो बता रहा हूँ वो भी अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो अभी जो मैंने करवाया है ना, वो सी और डी पॉइंट और बी पॉइंट इनके बीच में जो डेल्टा है उसको कन्वर्ट करवाया है, ठीक है। तो ये जो आर है वो वही रहेगा, ये जो आर है वो भी वही रहेगा, ये जो टू are है यहाँ पे वो भी वही रहने वाला है। फर्क पड़ेगा तो यहाँ पे पड़ेगा, this is what your B point यहाँ पे, तो ये आर वन हो जाएगा, यहाँ पे are to हो जाएगा, यहाँ पे आर थ्री हो जाएगा। Are you getting my point? सबसे आसान तरीका, सबसे बेनिफिशियल तरीका क्या होता है, डेल्टा टू स्टार कन्वर्ट करना। क्या करना? डेल्टा टू स्टार कन्वर्ट करना। ओके जी, चलिए डेल्टा टू स्टार ही कन्वर्ट कर रहा हूं मैं। Okay, therefore, therefore converting, converting, चलो delta, delta to star, delta to star. Last week जो रहेगा ना आपका एग्जाम का, 22 से शायद मुंबई यूनिवर्सिटी का एग्जाम है, तो 22 से पहले वाला जो वीक रहेगा, मतलब 15 या 16 से मैं ना एक सिंपल 5-6 दिन का एमसीक्यू कोर्स लेने वाला हूँ, absolutely free of cost. Course बोलेगा तो सब लोग पैसा मांगते हैं, मैं पैसा नहीं मांगता, मैं आपकी दुआ मांगता हूँ। ओके जी, मैं आपके लाइक्स मांगता हूँ। ओके, तो जो कोर्स रहेगा एब्सोल्युटली फ्री रहेगा। एमसीक्यूज को कैसे सॉल्व करने का, कैसे टैकल करने का, ये आपको सिखाने वाला हूँ मैथ्स और BEE के लिए, ठीक है। तो बिल्कुल चैनल के साथ क्या रहना है, बने रहना है, हर दिन आके चैनल के वीडियोस क्या करना है, देखना है। ऐसा एक भी दिन नहीं जाता जिस दिन बाबा जी लाइव नहीं आते। मुझे नींद ही नहीं आती यार, मैं लाइव नहीं आया, आपसे बातचीत नहीं किया तो नींद ही नहीं आती, ठीक है जी। चलिए, converting delta to star, delta to star convert किया तो बताइए R one is equal to R two, क्योंकि उनके बीच में जो रजिस्टर्स है R one, R two, R three जो मैंने कंसीडर करवाया है, चेक करो B C D के बीच में जो रजिस्टर्स है two R two R two R सब सेम है, मतलब एक का भी आंसर निकाला तो वही आंसर आर टू का भी होएगा, वही आंसर आर थ्री का भी होएगा। Are you getting my point? चलिए तो फिर ठीक है ना जनाब, इसके लिए मैंने क्या लिखा, R one is equal to R two is equal to R three. No problem, no problem. एक बात बताइए कि यार डेल्टा टू स्टार कन्वर्ट करने के लिए मैंने पहले ही बताया था, ऊपर मल्टीप्लिकेशन नीचे एडिशन। जिन दो लोगों का फाइंड आउट करना चाहते हो, नी-, ऊपर मल्टीप्लिकेशन करवा देने का और नीचे उनका क्या करवा देने का, एडिशन करवा देने का। अमेजिंग चीज़ यहाँ पे हो जाएगी। तो four R square upon six R यहाँ पे होने वाला है। तो आपका यहाँ पे आंसर क्या होगा, टू बाई थ्री आर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टू बाई थ्री आर हो जाएगा। हमारी एमसीक्यू एग्ज़ाम नहीं है जनाब, आप ही के लिए सब कुछ चल रहा है प्रतीक्षा जी। फिर जिनके एमसीक्यू एग्ज़ाम नहीं है उन्हीं के लिए तो ये सब रामायण चल रहा है, उन्हीं के लिए ये सब कॉन्सेप्ट चल रहा है। ओके जी, चलो तो उसी डायग्राम को वापस से हम लोग कन्वर्ट कर रहे हैं, हम लोग कन्वर्ट कर रहे हैं। चेक करेंगे कैसे होंगे कन्वर्ट करके। तो ये मैंने बीच वाला वैसे ही रखा, चेक करो अभी, चेक करो, बीच वाला वैसे ही रखा, ठीक है। फिर इन दोनों को पैरेलल, इन दोनों को पैरेलल करवा दिया। देखो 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 देखो, मज़ा आएगा मज़ा आएगा मज़ा आएगा, देखो तो सही। ओके, इन दोनों को मैंने वैसे ही रखवा दिया, ठीक है। और वापस से यहाँ पे क्या करवाया, यहाँ पे एक रजिस्टर लगवाया। यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ ये डायग्राम कैसे आया, इसका पूरा एक्सप्लेनेशन देने वाला हूँ। So please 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 patience बने रहिए, पेशेंस को वैसे ही रखिए। ओके, तो टू बाई थ्री आर, ठीक है, यहाँ तक कोई डाउट नहीं रहेगा। अभी देखिए, अभी देखिए इस डायग्राम को मैंने कैसे हासिल किया है, इस डायग्राम को मैंने कैसे हासिल किया है, बड़े ध्यान से सुनना, बड़े ध्यान से सुनना। ये जो डायग्राम है यहाँ पे जो है ये आर और ये are to क्या होने वाला है, पैरेलल में होने वाला है। ये आर थ्री और ये आर क्या होने वाला है, पैरेलल में होने वाला है। तो बताइए जनाब, are to और आर ये क्या है, पैरेलल में है ना, पैरेलल में। तो एक काम कर, सॉरी, एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, तो सीधी बात, सीधी बात, सीधी बात, देखो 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 देखो, तो इसका मतलब क्या, वो R plus two by three R हो जाएगा। सीरीज में, सीरीज में, पैरेलल में नहीं है, एक ही करंट फ्लो होगा, सीरीज में है वो लोग, सीरीज में वो लोग। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, फाइव बाई थ्री आर हो जाएगा, फाइव बाई थ्री आर हो जाएगा, इधर का भी और इधर का भी। सिमिलरली ये जो अंदर वाला है उसी का भी वही होने वाला है, कोई दिक्कत नहीं रहेगी उसके साथ साथ। ओके, चेक करियो, चेक करियो बच्चों, चेक करियो। अभी five by three plus five by three, उसके बाद ये डायग्राम में यहाँ से यहाँ तक जाने वाला हूँ। तो यहाँ पे मिडल वाला सेक्शन मैंने वैसे ही रखा, उसको मैंने अभी तक हाथ नहीं लगाया। उन दोनों को ऐड करके I am getting this resistor, that is five by three R plus five by three R, ten by six हो जाएगा, that is five by हाँ फाइव बाई सिक्स आर हो जाएगा, फाइव बाई सिक्स आर हो जाएगा। ओके जी, चेक करियो, चेक करियो, बिकॉज ये फाइव बाई थ्री और ये फाइव बाई थ्री किस में है, पैरेलल में है, पैरेलल में, तो उनको सॉल्व करना पड़ेगा। कैसे सॉल्व किया है वो डायरेक्टली मैंने लिख दिया था, लेकिन डायरेक्टली आपको नहीं समझेगा, उससे बेहतर है कि मैं यहाँ पे उनको क्या कर दूँ, लिख दूँ, है ना, लिख दिया। देखो ऊपर मल्टीप्लिकेशन नीचे एडिशन, तो आंसर आ रहा है फाइव बाई सिक्स आर। क्या आंसर आ रहा है, five by six R. Okay, अब थोड़ा ध्यान से सुनना, this is what your two R, this is what your two by three R. Amaze amaze चीज मैंने यहाँ पे सीख ली है यार, ठीक है। अब ध्यान से सुनियो, this two by three, this two by three and this is what about five by six, they are connected in series, they are connected in series. मतलब ये वाला रजिस्टर और ये वाला रजिस्टर ये किस में है, सीरीज में है बच्चों। तो सीरीज में रहेगा तो obviously I have to add them, और फिर जाके मेरा टू ओम का जो रजिस्टर है वो यहाँ पे आ गया और फिर यहाँ पे मैंने लगवा दिया, ठीक है। चेक करियो, चेक करियो, two by three plus five by six that will gives you nine by six, तो that will gives you three by two ohm, three by two ohm, this is what two ohm. Any doubt, any confusion? अब देखो two parallel with three by two ohm, तो यहाँ पे होने वाला है two into three by two upon two plus three by two. बड़ा मज़ा आएगा। इसका आंसर बोलिए six by seven, I think इसका आंसर हो जाएगा तो सिक्स बाई सेवन ओम। तो equivalent resistance between that point A and B, देखो ए एंड बी के बीच में का चाहिए था, इसके लिए जो टू ओम रेजिस्टर है उसको मैंने अभी तक एंड तक हाथ नहीं लगाया, समझ रहे हो। तो यहाँ पे रहेगा सिक्स बाई सेवन ओम, क्या रहेगा सिक्स बाई सेवन ओम। बिल्कुल मज़ेदार चीज़। Any doubt, any confusion, please tell me बच्चों। This is what about star and delta. Okay, इसका एक और क्वेश्चन बैंक का सम है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आपको क्वेश्चन बैंक में दिख जाएगा, उसको सॉल्व करने की बिल्कुल कोशिश कीजिए। अगर नहीं आया तो मैं आपको सॉल्व करवा दूंगा बिल्कुल, ठीक है। बस आपको पूछना पड़ेगा यार, आपको पूछना पड़ेगा कि हाँ सर ये हमें नहीं आया करके, ठीक है जी। चलो एक और सवाल पेपर का, लेकिन अभी मैं ले रहा हूँ मेश एनालिसिस का एक सवाल, क्योंकि मुंबई यूनिवर्सिटी में ये क्वेश्चन तीन बार पूछा गया है यार, तीन बार। क्या था इस क्वेश्चन में I also don't know, but तीन बार पूछने लायक इस क्वेश्चन में एक ही चीज़ है, आप उसे आइडेंटिफाई करोगे। मेश एनालिसिस का एक फाइनल क्वेश्चन, और उसके बाद वी विल जस्ट स्टॉप, क्योंकि पार्ट टू में मैं बाकी बाकी सब कुछ ले लूँगा, ठीक है जी। चलो चलो यहाँ पे दे रहा हूँ मैं, बिल्कुल मैं इसको पूरा नहीं सॉल्व करने वाला हूँ, ये आप सॉल्व करोगे और मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर बताओगे। पूरा नहीं सॉल्व करने वाला हूँ मैं, अभी के अभी बता रहा हूँ, क्योंकि मैं इसका हिंट देने वाला हूँ।
एक लूप के लिए चाहिए तो सॉल्व करके दूंगा, लेकिन सारे लूप के लिए नहीं, क्योंकि मुझे चाहिए इसकी प्रैक्टिस आप खुद करो, इसकी प्रैक्टिस आप खुद करिए। ओके जी, चलो बड़ा मज़ा आएगा। ओए होए होए, चलो यहाँ पे ये है अपना पूरा सर्किट, ये है 60 वोल्ट, ओए होए 60 वोल्ट, 60 वोल्ट, यहाँ पे 1 एम्पियर, यहाँ पे 20 ohm, okay this is what 30 ohm, okay ji, this is what 50 ohm, okay no problem, this is what 40 volt and this is what 100 ohm. ठीक है, ऑब्वियसली करंट थ्रू दिस इसको फाइंड आउट करना है, बड़े ध्यान से इसको सॉल्व करना पड़ेगा, क्योंकि यार यहाँ पे वोल्टेज सोर्स भी आया है, करंट सोर्स भी आया है। क्या बोला मैंने? वोल्टेज सोर्स भी आया और करंट सोर्स भी आया, तो मुझे इन दोनों में से कुछ तो कुछ तो करना पड़ेगा। ध्यान दो कैसे करेंगे। This is what your I one clockwise, this is what your I two clockwise, this is what your I three clockwise. Any doubt, any confusion? बिल्कुल सॉर्टेड रही है जिंदगी में। ठीक है, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनिए मैं क्या कह रहा हूँ। Okay, this is plus minus, तो वही फंडा वापस से, this is what plus minus, this is got to be plus minus, this is plus minus, again यहाँ पे plus minus, this is what plus minus. Amazing, सब साइंस मैंने मजाक मजाक में डाल भी दिए। अब थोड़ा ऑब्जर्व करो कि दो लूप्स के बीच में एक करंट सोर्स आया है। हाँ, बिल्कुल आइडेंटिफाई किया आपने, दो लूप्स के बीच में एक करंट सोर्स आया तो वो दोनों लूप का मिलके एक लूप बनेगा और उस एक लूप को कहा जाता है, क्या कहा जाता है बच्चों, क्या कहा जाता है? सुपर मेश कहा जाता है। तो that loop will become a super mesh. और मुझे अभी इक्वेशंस लिखना पड़ेगा सुपर मेश के लिए भी और जो करंट फ्लो हो रहा है उसके लिए भी। तो कैसे करेंगे, ध्यान से सुनना। As 1 ampere is in between, in between two loops, two loops, therefore loops become, become super mesh, super mesh. अब देखो वो सुपर मेश बनेगा तो क्या होने वाला है। पहले इक्वेशन फॉर सुपर मेश लिखेंगे, therefore equation for super mesh, जो सबसे ऊपर वही सुपर, ओए होए होए, इक्वेशन फॉर सुपर मेश। देखिए आई वन फ्लो हो रहा है, अगर ऐसे आया तो वो ऊपर से नीचे आएगा और आई टू जो है वो नीचे से ऊपर जाएगा, मतलब I two is in direction of 1 ampere. तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ I two minus I one is equal to 1 ampere.
which is what your equation number one. This is what your equation number one. अब अप्लाई KVL करेंगे, बड़े ध्यान से सुनना, KVL को अप्लाई किया तो क्या धमाका यहाँ पे होने वाला है। Therefore applying KVL, apply KVL to super mesh, to super mesh. देखो सुपर मेश का जो पहला इक्वेशन लिखा ना वो करंट के लिए लिखा, मतलब KCL apply किया। अभी क्या अप्लाई कर रहा हूँ, KVL apply कर रहा हूँ, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ अप्लाई कर रहा हूँ। सो प्लीज कॉन्सेंट्रेट, क्या होने वाला है। ओके जी, देखो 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 यहाँ पे बड़ा मजा आएगा। चलो बड़ा वाला लूप के लिए, ये जो बाहर वाला लूप दिखाई दे रहा है ना आपको, उसको अप्लाई करना है आपको, ठीक है जी। चलो 60 से शुरुआत करेंगे, 60 से शुरुआत करेंगे। चलो करंट I one I two ही लेने का, हाँ कम ऑन, नीचे से ऊपर जा रहा है, मतलब negative to positive, lower potential to higher potential. Baba ji battery क्या रहेगी, पॉजिटिव रहेगी, तो 60 पॉजिटिव रहा। माइनस ट्वेंटी में से करंट फ्लो हो रहा है I one, thirty के ऊपर जाएंगे, बड़ा वाला लूप लेने का ना, तो चलो माइनस थर्टी करंट फ्लो होगा आई टू, अभी I one नहीं, आई टू करंट फ्लो होगा। फिफ्टी के लिए चेक करियो, minus of fifty current flow हो रहा है I two minus I three, बिल्कुल मज़ेदार चीज़, which is equal to zero. इसको बड़े बारीकी से लिख दो, कुछ भी डाउट है। हाँ फोर्टी बच गया ना, फोर्टी बच गया जी, फोर्टी बच गया, उसको कैसे भूल सकते हैं हम लोग। नीचे से ऊपर मतलब पॉजिटिव टू नेगेटिव जा रहा है, तो माइनस ऑफ फोर्टी हो जाएगा, which is equal to zero हो जाएगा। इसको सिंप्लीफाइड वर्जन में लिखेंगे, वापस अप्लाई करेंगे सिक्सटी मैं करवा दूँ, ठीक है यार, सब कुछ मैं ही करवा देता हूँ। हाँ जी, आप थोड़ी मेहनत करो यार, विदाउट मेहनत फल नहीं मिलने वाला है। उसी के ऊपर आज का कैंडिड बातें है। क्या है कैंडिड बातें का आज का हेडिंग? उखाड़ लो, जस्ट do it now, उखाड़ लो। ओके, ये बिल्कुल बहुत लोगों के लिए यहाँ पे क्या होने वाला है ना, बेनिफिशियल होने वाला है। तो आप अपने पेरेंट्स को बताइए, नॉन ENGINEERING फ्रेंड्स रहेंगे, कॉमर्स वाले, आर्ट्स वाले, बिल्डिंग में जो रहते हैं, टॉवर में जो रहते हैं, अपने आजू बाजू में जो रहते हैं, सबको ज़रूर फॉरवर्ड करना, सबके लिए ये इंपॉर्टेंट है। फॉर बिजनेसमैन, स्टार्टअप्स, एंटरप्रेन्योर्स, स्टूडेंट, सबके लिए आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। टाइमिंग भी बता दूंगा, just stay tune with us. Okay, चलिए चलिए चलिए, यहाँ पे क्या होने वाला है, धमाका होने वाला है। देखो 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 कैसा धमाका होगा। I one कितना है, एक ही है, तो माइनस ट्वेंटी I one यहाँ पे होगा। आई टू के लिए, आई टू के लिए यहाँ पे कितना होने वाला है, माइनस एटी I to होने वाला है। I three के लिए प्लस फिफ्टी I three होने वाला है। सिक्सटी माइनस फोर्टी ट्वेंटी होगा, उस साइड पे गया तो माइनस ट्वेंटी होने वाला है। This is what your equation number two. Equation number three आप ज़रूर लिख सकते हो। वापस से KVL अप्लाई करो, इक्वेशन थ्री निकालो, और जैसे ही निकाल दोगे बात खत्म हो जाएगी।
और तीनों इक्वेशन उठा के अपने कैल्सी में डालो। आंसर कितना आ रहा है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, ज़रूर बताना। ओके जी, तो यार आज मैंने क्या-क्या लिया इसका एक अंदाज़ा आपको बता देता हूँ। मैंने लिया पहले, आ, मैंने लिया पहले series parallel combination, parallel series combination, ठीक है। उसके बाद मैंने लिया मतलब स्टार डेल्टा, स्टार डेल्टा ये एक इम्पॉर्टेंट ले लिया अपन ने। उसके बाद हम लोग ने लिया K V L K C L, K V L K C L का एक sum. After that we have taken mesh analysis, mesh analysis. Okay, now I am going with nodal analysis. किसके साथ आगे बढ़ रहा हूँ? नोडल एनालिसिस के साथ आगे बढ़ रहा हूँ। So please concentrate with the sum. Sum बड़ा ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। Again from Mumbai and PUNE UNIVERSITY, Jalgaon UNIVERSITY में एक ही बार ये क्वेश्चन पूछा गया है विथ अ डिफरेंट वैल्यू, लेकिन डायग्राम सेम थी, डायग्राम सेम थी। तो यार मैं यहाँ पे हेडिंग डालना चाहता हूँ nodal analysis, nodal analysis. Okay जी, नोडल एनालिसिस बड़ा ही मज़ेदार चीज़। ये एक क्वेश्चन यहाँ पे लेंगे हम लोग। चलिए मैं सेशन को रुकाया नहीं हूँ, नहीं तो बाकी लोग जाएंगे छोड़ के। सेशन को रुकाया नहीं हूँ, नोडल होने के बाद रुकाएंगे। ओके जी, नोडल होने के बाद रुकाएंगे। चलो, find, find the current, find the current I by using, by using nodal analysis, nodal analysis. ठीक है जी, नोडल एनालिसिस चेक करियो, चेक करियो क्या होने वाला है। डायग्राम पहले इंपॉर्टेंट है ऑब्वियसली, तो डायग्राम मैं यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ, कर दी डायग्राम ड्रॉ। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक एक और मेश लगा देता हूँ। ओके, बिल्कुल सजा देजा हुआ वाला डायग्राम, सजा हुआ डायग्राम यहाँ पे करवा दिया मैंने। ओके जी, यहाँ पे भी बिल्कुल बिल्कुल है ना लगा दिया। ओके, नो प्रॉब्लम। यहाँ पे, यहाँ पे, ओके, यहाँ पे बिल्कुल एक और करंट सोर्स। ओके, इसको, इसको बड़े बारीकी से निकाल दो यार, थोड़ी आड़ी टेढ़ी आ गई डायग्राम, लेकिन समझ जाओ यार, मतलब जो ख्वाहिश है वो पूरी सीधी है, है ना, ख्वाहिश है वो पूरी सीधी है, उसमें कोई खराबी नहीं है। This is what 4 ohm, this is what 2 ampere. ऊपर वाला जो है वो 1 ओम का है, 1 ओम का। यहाँ पे दो नोड्स रहने वाले हैं, Okay ji, this is what 1 ohm, this is again and 3 ampere. Okay, सारे हो गए, सारे हो गए। देखिए आकाश जी पूछ रहे हैं सर आप नेक्स्ट कौन सा सेशन, अ, सीरीज प्राइवेट करोगे? तो जनाब मैं हर सब्जेक्ट में एक ही सीरीज़ प्राइवेट, मतलब एक ही, अ, चैप्टर प्राइवेट करवाता था, तो मैंने मैथ्स में ऑलरेडी सक्सेसिव कर दिया था, आज मैंने ओपन रखा है उसको। एंड BEE में थ्री फेज प्राइवेट करवा था, आज उसको ओपन रखा है। आज रात को 12 बजे के बाद वो दोनों चैप्टर्स प्राइवेट हो जाएंगे, उसके बाद या उसके पहले और कोई सेशन प्राइवेट नहीं होगा। मैंने पहले ही कहा यहाँ पे पैसों के लिए मैं नहीं कर रहा हूँ, मुझे मेरे इंडिया को, मेरे देश को आगे बढ़ाना है, कॉन्सेप्चुअल इंडिया को बनाना है, और मुझे घटिया इंजीनियर्स नहीं चाहिए अपने देश में, कॉन्सेप्चुअल इंजीनियर्स चाहिए जो रिसर्च वर्क को आगे लेके जाए। ठीक है जी, चलिए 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 चलिए, मचाएंगे शोर चारों ओर। अब आपके दिल में बजेगा ढोल, क्योंकि यहाँ पे दो नोड्स आ चुके हैं जनाब, दो नोड्स आ चुके हैं, node A and node B, node A and node B. चलिए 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 चलिए, यहाँ पे हम लोग लगा देंगे nodal analysis. Okay, nodal analysis. चलो पहले से अप्लाइंग, रिवीजन ले रहे हैं ना यार, तो फटाफट करवा देंगे। ओके, लेफ्ट साइड पे करंट के जगह पे वोल्टेज आया तो क्या करने का? ओके, लेफ्ट साइड पे कुछ नहीं ना, प्रॉब्लम कुछ भी नहीं जनाब, वो रिडंडेंट हो जाएगा क्योंकि वोल्टेज डायरेक्टली आ गया ना, तो रेजिस्टेंस कुछ भी नहीं रहेगा ना। सपोज यहाँ पे वोल्टेज आ गया, गुड क्वेश्चन, सपोज यहाँ पे वोल्टेज आ गया, ऐसे यहाँ पे ऐसे कनेक्ट करवाया मैंने, ठीक है, तो यहाँ पे रेजिस्टेंस है क्या? नहीं है। रेजिस्टेंस नहीं है तो वोल्टेज को रोकने के लिए कोई है क्या? नहीं है। तो करंट क्या होगा? इन्फिनिटी फ्लो होगा। करंट इन्फिनिटी फ्लो होगा मतलब वो ब्रांच क्या हो जाएगी? शॉर्ट सर्किटेड हो जाएगी। क्या हो जाएगी? शॉर्ट सर्किटेड हो जाएगी। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी सम लिया है, आप सेशन में जाके देखिए, बिल्कुल नोडल एनालिसिस का बिल्कुल डेडिकेटेड सेशन है, ज़रूर देखना यार, ज़रूर देखना, ठीक है। चलिए applying KCL to node A, to node A. चलो नोड ए को केसीएल अप्लाई करेंगे, एक एक तरीके से करेंगे। 3 एम्पियर जो है वो उसके पास आ रहा है, कम ऑन, 3 एम्पियर उसके पास आ रहा है, तो 3 एम्पियर क्या रहेगा? पॉजिटिव रहेगा, उसको बाद में लिखेंगे। ओके, यहाँ पे वोल्टेज ए, वोल्टेज क्या रहेगा? ए पे वी ए रहेगा। यार बाप का लॉ लगाना है, सीधी बात, I is equal to V by R होता है, V by R होता है, तो I जो है वो 3 पॉजिटिव रहेगा, वी ए रहेगा वोल्टेज, उसके लिए इस ब्रांच के लिए रजिस्टर कितना है? 1 है, तो उसको मैंने 1 करवा दिया।
वन करवा दिया, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद मेरी दूसरी जो ब्रांच है आप देख सकते हो V A minus V B करवा दूंगा, V A minus V B करवा दूंगा, और उसके बाद जो सिक्स भी है उसको भी माइनस करवा दूंगा, है ना, क्योंकि क्यों क्योंकि पॉजिटिव टू नेगेटिव जा रहा है ना जनाब, पॉजिटिव टू नेगेटिव जा रहा है तो लोअर पोटेंशियल है, ओके, लोअर पोटेंशियल है तो माइनस सिक्स हो जाएगा, whole divided by, whole divided by two ohm का रजिस्टर उसके अक्रॉस है, प्लस ऊपर वाली ब्रांच को भी लेना पड़ेगा, V A minus V B upon one हो जाएगा, अपॉन वन हो जाएगा। इसको बिल्कुल आपको डिटेल्ड ही सॉल्व करना पड़ेगा। डिटेल ही मतलब, मतलब क्या, three is equal to V A plus zero point five V A, कहाँ से आया है zero point five, one by two है ना, इसके लिए जीरो पॉइंट फाइव लिखा, minus zero point five V B minus six upon two three हो जाएगा, okay, plus V A minus V B, तो थ्री थ्री, ओए होए होए, थ्री थ्री सिक्स हो गया, ठीक है जी, उस साइड पे चला गया, तो V A plus V A two V A और ये पॉइंट फाइव, तो two point five V A, okay जी, two point five V A, V B कितना है, वी बी कितना है जनाब, minus of one point five V B, और उस साइड पे गया तो सिक्स हो जाएगा, ठीक है जी। Any doubt, any confusion, this is what your equation number one. Similarly apply K C L to node B and आपको इन दोनों इक्वेशंस को क्या करना पड़ेगा, सोल्व करना पड़ेगा। सॉल्व करके वी ए और वी बी का आंसर मिल जाएगा। जैसे ही वी ए और वी बी का आंसर मिलता है, करंट आपको ढूंढना पड़ेगा। कैसे ढूंढेंगे, चलो चलो चलो, करंट कैसे ढूंढेंगे बताइए, बताइए। वी ए और वी बी का आंसर मिलने के बाद करंट ढूंढेंगे। आई वन कहाँ कहाँ से फ्लो हो रहा है, वी अपॉन आर होता है आई वन, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर ब्रांच के अक्रॉस का करंट पूछा गया है, तो I one is equal to, देखो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ क्या होगा, आई वन जो करंट मुझे ढूंढने को बोला है, I one is equal to V A minus of V B minus of six हो जाएगा, whole divided by resistor is two. इसमें सारे वैल्यूज डालिए, बात खत्म हो जाएगी, बात खत्म हो जाएगी। You will get that particular current whichever you wanted, okay. तो सारे answers V A, V B and I one, ये तीनों आंसर्स निकाल के मुझे बिल्कुल कमेंट सेक्शन में बताइए, मज़ा आ जाएगा, ठीक है जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ओके। तो आज शाम को बिल्कुल अभी मैं यहाँ पे ही रुका रहा हूँ, Thevenin's, Norton, superposition and source transformation, एक और सेशन लूंगा वन शॉट रिवीजन का, ओके। तो today at six P M, six P M होने वाला है हैशटैग कैंडिड बातें, कैंडिड बातें। इन कैंडिड बातों में आज का टॉपिक रहने वाला है।
उखाड़ लो, अभी के अभी उखाड़ लो, मतलब क्या, just do it, just do it. Okay, ये रहेगा अपना आज का टॉपिक। ओके, क्या देना वीबी से वीए तक, वीबी से वीए तक साइन देना है नेगेटिव टू पॉजिटिव, मतलब वो प्लस हो जाएगा, मतलब वो प्लस हो जाएगा। ठीक है जी, ठीक है, तो बिल्कुल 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 आपने बिल्कुल सही क्वेश्चन पूछा यार। वीबी से वीए तक जाने के लिए वो प्लस हो जाएगा। ठीक है जी तुषार जी, ओके। तो यार ये सेशन ज़रूर अटेंड करना, आप अपने फैमिली मेम्बर्स को भी कहिए, खुद भी आइए, अपने इंजीनियरिंग फ्रेंड्स को तो कहना ही है, नॉन इंजीनियरिंग वाले जो आर्किटेक्चर है, बीएससी वाले हैं, उनको भी ज़रूर बुलाना, क्योंकि ये सबके काम का है, सबको सुनने लायक एक कहानी बताने वाला हूँ पूरे सेशन में, बिल्कुल एनिमेटेड वीडियो है, बड़ा मज़ा आएगा, बिल्कुल देखना एंड हमें बिल्कुल वहाँ पे क्या करना, सपोर्ट करना। ओके जी, फटाफट से सेशन को लाइक करो, शेयर कर दो अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। ओके जी, मिलेंगे आज शाम को छः बजे, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you very much guys.